नमस्ते दोस्तों, स्वागत है हमारे एक नए एपिसोड में। तो आज के एपिसोड में आप लोग बताएंगे कि भारत की इस मस्जिद के अंदर बॉम्ब ब्लास्ट हुआ है और पाकिस्तान ने ऐसा क्या कर दिया कि जो पाकिस्तान ने भारत सीमा में शांति से समझौता किया था वो समझौता भी पूरी तरीके से खत्म होने के कगार पर आ खड़ा है। और जो चीन है वो किस मुसलमान देश को हड़पने के लिए पूरी योजना बना चुका है। और इसी के साथ साथ हम आप लोग को दो एडिशनल और ज़्यादा खबर बताएंगे, इसलिए आप लोग इस एपिसोड को पूरा देखने के साथ साथ ऐसी इंटरेस्टिंग और जानकारी से भरपूर भविष्य में और ज़्यादा खबर देखने के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लेना, ताकि आप लोग को भविष्य में ऐसे इंटरेस्टिंग और जानकारी से भरपूर खबरें मिलती रहे। तो आप चलिए इस एपिसोड को शुरू कर लेते हैं। तो जो आज की हमारी पहली खबर है वो हमारी पहली खबर मस्जिद के पास हुए बॉम्ब ब्लास्ट के ऊपर होने वाली है। तो भारत के यूपी प्रांत के अंदर एक गोपीगंज नाम की जगह है जहाँ पास एक मुस्लिम बहुल इलाका भी है और वहाँ पास एक अकरम खान नाम का इंसान रहता था जो कि अपने घर के एक खुफिया जगह में अवैध तरीके से बमों का निर्माण करता था और उस अकरम खान की उम्र करीब करीब 45 वर्ष बताई जाती है। और ये धमाका तब हुआ था जब अकरम खान बम बनाते समय एक ऐसे मिस्टेक कर बैठा जिस कारण से जो उसका एक्सप्लोजिव पाउडर था उस एक्सप्लोजिव पाउडर में न जाने किसी तरह से आग लग गई और वहाँ पास एक ऐसा धमाका हुआ जिस धमाके से उसके घर की तो हालत ख़राब हुई, साथ में जो अकरम खान था उसकी भी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। और जो उसी घर के पास मस्जिद थी उस मस्जिद का जो इंफ्रास्ट्रक्चर यानी खिड़की और दरवाजे थे उन खिड़की और दरवाज़ों पर बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ा है। और जो अकरम खान की हालत है वो हालत इतनी ज़्यादा ख़राब हो चुकी है कि उसका चेहरा और जो उसके हाथ पैर सहित शरीर के कुछ खास अंग हैं वो पूरी तरीके से जल के राख हो चुके हैं। और जो अकरम की हालत है वो बहुत ज़्यादा नाजुक बताई जाती है। आज जो हमारी दूसरी खबर होने वाली है वो हमारी दूसरी खबर चीन ने जो मलेशिया के ऊपर से लड़ाकू विमानों की पेट्रोलिंग कराई है उसके ऊपर से होने वाली है और इससे भारत को कई अरबों डॉलर का फायदा भी हो सकता है। तो दोस्तों खबर यह है कि जो चीन है उसने मलेशिया की पूर्वी प्रांत के ऊपर से अपने करीब 16 लड़ाकू विमानों को उड़ाया है। और जब मलेशिया की सरकार ने चीन का इसका विरोध करते हुए चीन से इसका जवाब मांगा तो चीन ने ये कहा कि जो चीन ऐसा कर रहा है ये सब चीन ने अंतर्राष्ट्रीय नियमों का पालन करते हुए और जो चीन का हक है चीन अपने हक से ऐसा कर रहा है और इसमें मलेशिया कोई खास दिक्कत नहीं होनी चाहिए। और आने वाले समय जो चीन है वो ऐसे ही कुछ उल्टी सीधी हरकतें समय समय पर दोहराता रहेगा। अब सवाल ये उठता है कि भारत को इससे क्या फ़ायदा होगा। तो आपको बता दें कि जो आज तक मलेशिया के अंदर खतरा बना हुआ है वो खतरा चीनी वायुसेना का बना हुआ है और जो मलेशिया की वायुसेना है उसको जल्द से जल्द एडवांस लड़ाकू विमानों की ज़रूरत है। और जो मलेशिया है वो हो सकता है आने समय में भारत से तेजस लड़ाकू विमानों की अच्छी डील कर ले, क्योंकि जैसा एग्रेशन चीन दिखा रहा है उस एग्रेशन को देखते हुए जो मलेशिया की वायुसेना है वो जल्द से जल्द अपनी सीमा सुरक्षा के लिए कहीं ना कहीं से कुछ लड़ाकू विमानों का जुगाड़ करेगी। और चीन की इस हरकत को देखते हुए जो मलेशिया की सेना है वो भारत के light combat multi role aircraft यानी तेजस की डील अब भारत से कर सकती है। तो अब चलिए बढ़ते हैं अपने तीसरी खबर तरफ। जो आज की हमारी तीसरी खबर होने वाली है वो हमारी तीसरी खबर पाकिस्तान और भारत को लेके होने वाली है। तो दोस्तों आप लोगों को पता होगा कि जो पाकिस्तान है वो समय समय पर ऐसी हरकतें करता रहता है जिस कारण से जो भारत की जनता और जो भारत की सेना है वो पाकिस्तान के बैंड बजाने पर तुल जाती है। और दोस्तों ऐसा इस बार ये निकल के आया कि जो पाकिस्तान है उसने समझौते के बाद भी सीमा पर लगातार सीज फायर का उल्लंघन करता जा रहा है और जो सीमा में गोलीबारी होती है वो हमेशा पाकिस्तान की तरफ से होती है। तो अब आप लोगों के दिमाग में ये ख्याल आ रहा होगा कि जो पाकिस्तान है वो समझौता तो करता है, बाद में उस समझौते को क्यों तोड़ देता है। तो आपको बता दें कि जब पाकिस्तान भारत के अंदर घुसपैठ कराने की कोशिश करता है तब कुछ मुसलमान आतंकवादी होते हैं वो भारत की सीमा में एक जगह फायर करते हैं ताकि जो भारत के बॉर्डर में तैनात जो भारतीय सुरक्षा बल हैं उनका ध्यान कहीं और भटके और जो पाकिस्तान है वो भारत के अंदर कुछ मुसलमान आतंकवादियों को अवैध तरीके से घुसपैठ करवा दे। इसीलिए पाकिस्तान ऐसी उटपटांग हरकतें हमेशा करता रहता है, लेकिन जो हमारी सेना है वो पाकिस्तान को उस, उसके भाषा में ही जवाब देना जानती है। तो जो आज की हमारी चौथी खबर होने वाली है वो हमारी चौथी खबर रूस ने जो भारत को टेक्नोलॉजी ट्रांसफर जरिए एक ऑफर दिया है उसके ऊपर होने वाली है। तो दोस्तों आप लोगों को पता होगा कि जो चीन है उसने रूस से करीब करीब बहुत बड़े बड़े हथियारों की कॉपी करके उन्हीं हथियारों को ईरान, नाइजीरिया, पाकिस्तान और म्यांमार जैसे देशों को अच्छी कीमत पर बेचा है। और चीन की इसी उल्टी सीधी हरकतों से जो रूसी कंपनी है उसको बहुत ज़्यादा घाटा होता है। और इन्हीं सबसे परेशान होकर जो रूस की एक हेलीकॉप्टर बनाने वाली कंपनी है उसने भारत साथ कोलैबोरेशन करके भारत के अंदर ही कुछ मिलिट्री हेलीकॉप्टर बनाने का पूरी तरीके से फैसला किया है। और जो रूस की वो कंपनी और रूस की सरकार है उन्होंने इसका पूरी तरीके से रोड मैप भी तैयार कर लिया है। और आने वाले कुछ ही सालों में आप लोग देखेंगे कि जो रूसी हेलीकॉप्टर हैं वो भारत के अंदर मेड इन india के तहत भारत में सौ परसेंट मैन्युफैक्चर होंगी। और इससे न सिर्फ रूस को डबल फ़ायदा होगा बल्कि अगर भविष्य में कोई रूस को पर्सनली घाटा होता है तो उस घाटे की भरपाई को जो रूस है वो भारत के अंदर बनने वाले अपने कुछ हेलीकॉप्टर के शेयरों की मदद से कर लेगा। और अगर आप लोग को उस हेलीकॉप्टर का नाम बताएं तो उस हेलीकॉप्टर का नाम के ए टू टू सिक्स और टी है, जिसकी इमेज आप लोग स्क्रीन पर बहुत ही आसानी से देख पा रहे हो। तो आज जो हमारी आखिरी खबर है वो हमारी आखिरी खबर पीएम मोदी को लेके होने वाली है। तो दोस्तों अभी कुछ समय पहले ये रिपोर्ट निकल गई है, जब से नरेंद्र मोदी जी ने भारत की कमान संभाली है तब से जो भारत के विदेशों में रिश्ते हुआ करते थे वो रिश्ते करीब करीब सिक्सटी परसेंट तक और ज़्यादा इम्प्रूव हुए हैं। और जो देश कभी भारत विरोधी हुआ करते थे वो देश भी अब भारत के समर्थन में आके पूरी तरीके से खड़े हैं, जिनमें से कुछ खाड़ी के देश सहित कुछ पश्चिमी देश भी शामिल हैं। और आने वाले समय जो भारत का वर्चस्व होगा वो यूरोपियन यूनियन, अफ्रीकन यूनियन और जो पूरा अमेरिकी प्रांत है वहाँ पास चीन और अमेरिका के मुकाबले कई गुना ज़्यादा बढ़ जाएगा।